आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक नए वीडियो में। प्यारे दोस्तों, अभी तक चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और दूसरे नंबर में आपको किसी भी ऑनर्स पेपर या सब्सिडरी पेपर का नोट्स तथा सजेशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में उसका नाम लिख कर दो। इस चैनल के माध्यम से आपको बिल्कुल फ्री यानी कि बिल्कुल निःशुल्क दिए जाएंगे और मेरे द्वारा जो नोट्स सजेशन दिए जाते हैं उसी से सारे सवाल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, जिसका जीता जागता प्रूफ मैं आप लोगों के सामने दिखाने वाला हूँ। इसके बाद हम लोग वीडियो प्रारंभ करेंगे। एक बार फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य कर लेना है, ठीक है। प्यारे बच्चों, मेरे द्वारा सभी ऑनर्स पेपर तथा सब्सिडरी पेपर का सजेशन बच्चों को दिया जाता है और मेरे द्वारा जो सजेशन दिए जा रहे हैं उसी से सारे सवाल आपके एग्जाम में छप रहे हैं। तो विद्यार्थियों का यहाँ पर देख सकते हो कमेंट किस प्रकार आया हुआ है। इस तरह के कमेंटों की संख्या 100-200 में नहीं, हज़ारों में है बच्चों। यहाँ पर देख सकते हो साफ-साफ किस तरह का फीडबैक आया हुआ है बच्चों का। और ये बच्चों का कहना है कि सर आप जो सजेशन देते हो सभी ऑनर्स तथा सब्सिडरी पेपर का, उसी से सारे सवाल एग्जाम में मैच कर गए हैं, एक भी सवाल इधर उधर का नहीं है। तो प्यारे दोस्तों, आप भी हमारे ऊपर भरोसा करो और आप हमारे चैनल से जुड़ जाओ। मेरे द्वारा जो सजेशन दिए जा रहे हैं उससे आप एग्जाम हॉल में प्रवेश करने से एक दिन पहले ज़रूर देख लेना ताकि आपको हेल्प मिले।
BA Part 1, बीए प्रथम वर्ष या BA 1st year में यदि आपने संगीत यानी कि म्यूजिक जैसे सब्जेक्ट को ऑनर्स या सब्सिडरी पेपर के रूप में रखा है तो प्यारे बच्चों आज का वीडियो आप सभी के लिए वरदान साबित होने वाला है। यहाँ पर जितने भी प्रश्न आपको दिखाए जाएंगे सारे के सारे प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इसी से सारे सवाल इस बार आपके एग्जाम में छपने वाले हैं, इसमें शक की थोड़ी सी भी गुंजाइश नहीं है। यहाँ पर जो भी बातें प्यारे दोस्तों होती है 100% गारंटी वाली बातें होती है। यदि आपको मेरे इन बातों पर विश्वास ना हो तो सभी के पास तो क्वेश्चन बैंक होगा ही, क्वेश्चन बैंक को पलटाइए और देखिए ये सारे सवाल आपके एग्जाम में कितने बार पूछे गए हैं, तो ही आपको इन प्रश्नों की इंपॉर्टेंसी तथा अहमियत पता चलेगी, ठीक है। ये सारे सवाल आपके एग्जाम में एक बार नहीं, दो बार नहीं, पिछले 10 वर्षों से लगातार पूछे जा रहे हैं और इस वर्ष भी 100% पूछे जाएंगे, ठीक है। अब आपका सवाल आएगा कि सर पिछले 10 वर्षों से ये सारे सवाल क्यों पूछे जा रहे हैं, और भी तो सवाल हैं, और भी तो सवाल पूछे जा सकते हैं। परंतु प्यारे दोस्तों इसलिए ये सारे सवाल पूछे जा रहे हैं क्योंकि इससे सर्वश्रेष्ठ, इससे बेहतरीन सवाल एक भी नहीं है म्यूजिक जैसे सब्जेक्ट में, इसीलिए एग्जामिनर के द्वारा इसे बार-बार दोहराने का कार्य किया जा रहा है। इन सभी प्रश्न-, प्रश्नों का आंसर, इन सभी, उम, क्वेश्चन का आंसर जो है म्यूजिक के प्रोफेसर, जी हाँ दोस्तों, म्यूजिक के प्रोफेसर के द्वारा काफ़ी सरल और आसान शब्दों में तैयार किए गए हैं। यदि आप इन प्रश्नों का आंसर एक नज़र से देख लेते हो आप मन की गति से याद कर पाओगे और पूरे लाइफ टाइम तक इन प्रश्नों का आंसर नहीं भूल पाओगे। इसी से अंदाज़ा लगा सकते हो प्यारे दोस्तों कि म्यूजिक के प्रोफेसर के द्वारा कितने आसान और सरल शब्दों में इन प्रश्नों का आंसर तैयार किया गया। मेरे द्वारा दिए गए आंसर को यदि आप एग्जाम हॉल में सेम टू सेम छाप लेते हो तो एग्जामिनर यानी कि कॉपी जांचने वाले भी इंप्रेस हो जाते हैं और आपको म्यूजिक जैसे सब्जेक्ट में फुल में फुल मार्क्स देते हैं, क्योंकि उन्हें भी आसान शब्दों में उत्तर चाहिए होते हैं। प्यारे दोस्तों मेरे द्वारा इन सभी प्रश्नों का आंसर का पीडीएफ तैयार कर लिया गया। आंसर के पीडीएफ में मेरे द्वारा जो आपको आंसर का पीडीएफ दिया जाएगा, आंसर के पीडीएफ में सिर्फ और सिर्फ आपको इन प्रश्नों के आंसर ही देखने को मिलेंगे। ये जितने भी प्रश्न आप देख रहे हैं इन सभी प्रश्नों के आपको आंसर ही देखने को मिलेंगे, ये सारे प्रश्न देखने को नहीं मिलेंगे।
जब आपको मेरे द्वारा आंसर का पीडीएफ दिया जाएगा परंतु आप क्वेश्चन नहीं लिखोगे तो फिर आंसर का पीडीएफ लेके क्या फ़ायदा। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, गुजारिश करता हूँ, यार प्रश्न लिखने में मात्र आपको पाँच मिनट लिखेंगे, पाँच मिनट में आप लिख लो। आपके पूरे साल की तैयारी को मात्र इस दस मिनट के वीडियो में कवर किया जा रहा है और द-, इस दस मिनट के वीडियो में हंड्रेड मार्क्स की गारंटी ली जा रही है। तो प्रश्न लिखना लाजमी सी बात है। आपके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, इस तरह की अपॉर्चुनिटी को यूं ही जाने नहीं दिया जा सकता है। जल्दी से आप इन सभी प्रश्नों को लिखिए। वीडियो के अंत में बताऊंगा कैसे आप इन सभी प्रश्नों के आंसर का पीडीएफ कुल मिलाकर एक मिनट में प्राप्त कर पाओगे, ठीक है। पहला प्रश्न है आपका, तबला के वर्णों का वर्णन करें। ये प्रश्न कई बार पूछे जा चुके हैं। Honours paper one two subsidiary सभी के लिए है, ठीक है, सभी के लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट है। एक ही वीडियो में हम लोग सारे सवाल को करेक्ट करने वाले हैं। तबला के वर्णों का वर्णन करिए, ये प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर दूसरा देख लो, पखावज यानी कि मृदंग की उत्पत्ति एवं इसके विकास का वर्णन करें। पखावज यानी कि मृदंग की उत्पत्ति कैसे हुई, इसका विकास कैसे हुआ। ये देखो, आप कहीं जा रहे हो, रास्ते चलते फिरते रास्ते में भी आपसे ये सवाल कोई भी कर देगा, ठीक है, क्योंकि ये सब बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, कॉमन क्वेश्चन है। जैसे ही आप बोलोगे म्यूजिक मैंने रखा है ऑनर्स या सब्सिडरी में, तो आपसे ये सवाल जरूर करेंगे वो, क्योंकि ये चलता फिरता प्रश्न है ये। अथवा में पूछ दिया जाएगा मृदंग तथा पखावज के अंगों का वर्णन करें, ठीक है, मृदंग के एक एक अंगों का यहाँ पर वर्णन करने के लिए आपसे पूछा जा सकता है। तो उत्तर काफ़ी अच्छे ढंग से तैयार किए गए हैं, पर देखने मात्र से ही आपको इन सभी प्रश्नों का उत्तर याद होने वाला है। क्वेश्चन नंबर तीसरा, पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर स्वरलिपि पद्धति की पूर्ण व्याख्या कीजिए, ठीक है। पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर की स्वरलिपि पद्धति कौन सी थी, इसके बारे में आपको यहाँ पर व्याख्या करना है, ठीक है, पूर्ण रूप से। जितने अच्छे ढंग से व्याख्या करोगे उतने अच्छे आपको मार्क्स मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, ध्वनि किसे कहते हैं, ठीक है, ध्वनि किसे कहते हैं, इसकी उत्पत्ति पर प्रकाश डालना आपको। इसके बाद प्यारे दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच में आपका, भातखंडे स्वरलिपि की पद्धति पूर्ण व्याख्या कीजिए। भातखंडे की स्वरलिपि की जो पद्धति है उसके बारे में आपको यहाँ पर व्याख्या करना है, बताना है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स देख सकते हो, और आप लोगों को ये सारे प्रश्न फास्टली लिखने हैं। जब आप, आप प्यारे बच्चों एग्जाम हॉल में प्रवेश करोगे तो आपको बहुत ही कम समय दिए जाएंगे और कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा पेजेस लिखने होते हैं। जितने ज़्यादा पेजेस लिखोगे उतने अच्छे मार्क्स मिलेंगे, जितने ज़्यादा फास्ट लिखोगे आप उतने अच्छे आपको मार्क्स मिलेंगे। तो अभी से आप फास्ट लिखने का प्रयास करो, अभी से आप फास्ट, जितना ज़्यादा फास्ट लिख पाओ जल्द, ठीक है, तो अभी से आप सभी को ज़्यादा से ज़्यादा फास्टली लिखने हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख सकते हो आप सभी, निम्नलिखित को परिभाषित करें। मात्रा समताली विभाग टुकड़ा, ठीक है, टुकड़ा पलटा, इसको आपको यहाँ पर परिभाषित करना है। मात्रा को, सम को, ताली विभाग, टुकड़ा पलटा, ठीक है, इसे आपको एक्सप्लेन करना है। क्वेश्चन नंबर सेवन आपका, गीत के विभिन्न प्रकारों का वर्णन करें। गीत के कौन कौन से प्रकार हैं इसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है, अथवा में पूछ दिया जाए किन्हीं तीन गायन शैलियों का विस्तृत वर्णन करें। किन्हीं तीन गायन शैलियों की यहाँ पर आपको विस्तृत वर्णन करना है, ठीक है। तीन गायन शैली क्या है इसके बारे में आपको बताना है। ख्याल, ठुमरी, ध्रुपद, धमार, टप्पा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर एट है आपका, ये सारे प्रश्न जल्दी से आप प्यारे बच्चों अपने अपने प्यारे से कॉपी में लिखते चलो, ठीक है। तबला के विभिन्न बाजों घरानों का वर्णन करें। यदि आपने म्यूजिक को यानी कि ऑनर्स तथा सब्सिडरी में रखा है दोस्तों ही आप इस वीडियो को देखिए। क्वेश्चन नंबर एट है आपका, तबला के विभिन्न बाजों घरानों का वर्णन करें, ठीक है। तबला के विभिन्न बाजों घरानों का आपको यहाँ पर वर्णन करना है। क्वेश्चन नंबर नाइन है प्यारे बच्चों, वाद के किसी एक घराने का विस्तृत वर्णन कीजिए, ठीक है। वाद के किसी एक घराने का यहाँ पर आपसे वर्णन पूछा जा रहा है, व्याख्या पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर टेन है आपका, राग क्या है, ठीक है। आपने म्यूजिक को रखा है परंतु राग ही ना पता हो, राग के यानी कि परिभाषा ना पता हो, तो फिर ऐसा म्यूजिक रखे क्या फ़ायदा, और क्योंकि ये सारे सवाल आपसे कोई भी पूछ देते हैं। राग क्या है, इसके लक्षण एवं जाति बतावे, ठीक है। अथवा में पूछ दिया जाएगा राग जाति एवं उपजातियों से क्या समझते हैं, वर्णन करें। ये अथवा वाले प्रश्न ना काफ़ी ज़्यादा बच्चे को कंफ्यूज करते हैं। ये दोनों प्रश्न का उत्तर सेम होगा, ठीक है। कभी आपसे ये पूछ दिए जाते तो कभी ये पूछ दिए जाते, परंतु उत्तर दोनों का equal equal equal, okay. Question number eleven है प्यारे दोस्तों, यहाँ पर देख पा रहे हो, शास्त्रीय संगीत में ताल के महत्व का वर्णन करें। शास्त्रीय संगीत में ताल का क्या महत्व है, ताल की क्या विशेषताएं हैं, इसके बारे में आपको यहाँ पर व्याख्या करना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है आपका, यहाँ पर संगीत सम्मेलन समारोह की उपयोगिता पर निबंध लिखे। संगीत सम्मेलन समारोह की उपयोगिता क्या है इसके बारे में, जैसे कि आपके स्कूल कॉलेज में जो है आ, संगीत सम्मेलन कभी-कभी रखा जाता है, क्यों रखा जाता है, इसकी उपयोगिता क्या है, इसके बारे में यहाँ पर आपको निबंध लिखना है, लेख लिखना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है प्यारे दोस्तों, यहाँ पर उपशास्त्रीय गायन क्या है, उपशास्त्रीय गायन क्या है, इसके किसी एक विद्या का वर्णन करें, किससे किसी एक विद्या का यहाँ पर आपको वर्णन करना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपका मध्यकालीन संगीत इतिहास का वर्णन करें, ठीक है। मध्यकालीन संगीत इतिहास का आपको यहाँ पर वर्णन करने के लिए कहा जा रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, तान तानपुरा या अपने वाद्य यंत्रों के अंग का वर्णन करते हुए इसे मिलाने की विधि का वर्णन करें। देखो आप फास्ट लिखोगे जितने ज़्यादा उतने अच्छे आपको मार्क्स मिलेंगे, इसलिए आपको क्या करना है प्यारे बच्चों, ज़्यादा से ज़्यादा फास्ट लिखने होते हैं, ठीक है। तानपुरा या अपने वाद्य के यंत्रों के अंग का यहाँ पर आपको इसे मिलाने की विधि का वर्णन करना है। अथवा में पूछा जा सकता है अपने वाद्य यंत्र का इतिहास तथा इनके गुणों का वर्णन कर, अपने वाद्य यंत्र का इतिहास किस प्रकार है, इसके गुण कौन कौन से हैं, इसके बारे में आपको वर्णन करने के लिए कहा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देख, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखो प्यारे बच्चों, अपने पाठ्यक्रम से किसी एक राग के राजा खानी गत को लिखे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, अपने पाठ्यक्रम से किसी एक राग के मस्जिद खानी गत को लिखे, ठीक है। ये प्रश्नों को आपने अपने कॉपी में फिर फास्टली लिख लिया होगा, यदि नहीं लिखा तो वीडियो बैक करके लिख लेना, क्योंकि मैं यहाँ पर जितने भी प्रश्न यहाँ पर बता रहा हूँ सारे के सारे प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसी से सारे सवाल आपके एग्जाम में छपने वाले हैं। टारगेट With Shivam, यानी कि मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी ले रहा हूँ बच्चों, सेम टू सेम आपको यही देखने को मिलेंगे, ठीक है। अथवा में पूछे जा सकते हैं आपसे, आप अपने वाद का सचित्र वर्णन करें, ठीक है। अपने वाद का यहाँ पर सचित्र वर्णन करने के लिए कहा जा रहा है। अथवा में पूछा रहा है तबला के विभिन्न अंगों का वर्णन करें, तबला के कौन कौन से अंग है यहाँ पर पूछा जा सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आपका भारतीय भरतनाट्यम नृत्य की विस्तृत व्याख्या करें। भरतनाट्यम नृत्य से सभी वाकिफ हैं, इसको आपको यहाँ पर व्याख्या करने के लिए कहा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, मणिपुरी नृत्य की विस्तृत में व्याख्या करना है। मणिपुरी नृत्य किस प्रकार की होती है, इसको यहाँ पर व्याख्या करना है। राग की परिभाषा दे तथा थाट और राग में अंतर स्पष्ट करें। यहाँ पर आपसे जो है राग की परिभाषा पूछी जा रही है और थाट तथा राग में यहाँ पर डिफ्रेंशिएट करने के लिए कहा जा रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में कई बार जाके पूछे भी जा सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की ओर हम लोग रुख करते हैं। नाद की परिभाषा देते हुए उसकी विशेषताओं का वर्णन करें, ठीक है। इसके बाद अथवा में पूछा जा सकता है नाद को स्पष्ट करते हुए उसके प्रकार एवं उसकी विशेषताओं का यहाँ पर उल्लेख करें, ठीक है। नाद क्या है, संगीत में नाद का महत्व पर प्रकाश डालने के लिए कहा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, स्वर एवं उसके प्रकारों का यहाँ पर उदाहरण लिखे, ठीक है। आप फास्ट लिखते चलो और मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगा कैसे कुल मिलाकर एक मिनट में इन सभी प्रश्नों का आंसर का पीडीएफ प्राप्त कर पाओगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है प्यारे दोस्तों, अपने पाठ्यक्रम में किसी एक राग में छोटा सा ख्याल की स्वरलिपि लिखिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, ध्रुपद गायन से शैली से संबंधित किसी ताल की था दुगुन और एवं चौगुन लिखिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, श्रुति से क्या समझते हैं, क्या प्रत्येक श्रुति नाद है, स्पष्ट करें, ठीक है। अथवा में पूछा जा रहा है सिद्ध कीजिए कि प्रत्येक श्रुति नाद किंतु प्रत्येक नाद श्रुति नहीं है, इसके बारे में। ग्राम से आप क्या समझते हैं, विस्तृत वर्णन कीजिए। ग्राम से क्या समझते हैं, षडज अथवा माध्यम ग्राम का यहाँ पर विस्तृत वर्णन करना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, मूर्छाना में उसके प्रकारों का वर्णन करें। मूर्छा यानी कि कोई मूर्छा जाता है, मूर्छाना क्या है और उसके कितने प्रकार हैं इसके बारे में बताना है। मूर्छाना का आज के रागों में क्या संबंध है, अभी के जो वर्तमान प्रेजेंट टाइम में जो राग हैं उनमें मूर्छाना का क्या अंतर है। इसके बाद प्यारे दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, आ, काफी थाट के किसी राग के मध्य की स्वरलिपि राग का परिचय सहित लिखे। क्वेश्चन नंबर थर्टी आपका परमेल प्रवेश राग से आप क्या समझते हैं। तो प्यारे दोस्तों यहाँ क्वेश्चन नंबर थर्टी वन और आखिरी सवाल है आपका, अपने पाठ्यक्रम में किसी एक राग पर धमार के स्थायी एवं अंतरा की स्वरलिपि लिखे। उम्मीद करता हूँ सभी प्रश्नों को आपने अपने प्यारे से कॉपी में लिख लिया होगा। यदि अभी तक नहीं लिखा तो फास्टली लिख लो, ठीक है। फास्टली आपको सारे सवाल लिख लेने हैं और किसी भी हालत में लिख लेने हैं, क्योंकि इससे बाहर आपके एग्जाम में एक भी सवाल देखने को नहीं मिलेंगे। अब प्यारे दोस्तों हम लोग मुख्य मुद्दे की बात करते हैं। हम लोग एक लाख सब्सक्राइबर के करीब पहुंच चुके हैं, ठीक है। जैसे ही एक लाख सब्सक्राइबर प्लस हो जाएंगे तो प्यारे दोस्तों यहाँ पर सभी ऑनर्स पेपर तथा सब्सिडरी पेपर के अलग अलग प्रोफेसरों के द्वारा आप लोगों को डिजिटल बोर्ड पर बिल्कुल निःशुल्क शिक्षा दी जाएंगे, जिसके एक भी रुपये नहीं लिए जाएंगे, ठीक है। और बात कर ले यहाँ पर इतने सारे मेरे द्वारा आप लोगों के लिए मेहनत किया जा रहा है, इतने सारे कंटेंट आपको बिल्कुल फ्री में दिए जाएंगे, इतने सारे आपको क्लास आने वाले समय में फ्री दिए जाएंगे। तो प्रत्येक घर में कम से कम पाँच से छः फ़ोन अवश्य हैं। सभी फ़ोन से अपने यानी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दोगे, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करोगे, क्योंकि आप लोगों का फर्ज बनता है, दायित्व बनता है कि हम आप लोगों के लिए इतना सारा मेहनत कर रहे हैं और सारे कंटेंट आपको बिल्कुल फ्री में दे रहे हैं, तो आप लोगों का भी फर्ज बनता है, दायित्व बनता है कि चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम तथा whatsapp group का लिंक है, आपको ज्वाइन कर लेना है। किसी भी समय आपको इन सभी प्रश्नों का आंसर का पीडीएफ देखने को मिल सकता है, आप कुल मिलाकर एक मिनट में डाउनलोड कर सकते हो। बार बार आपको टेलीग्राम तथा whatsapp group चेक करते रहना है, क्योंकि अपलोड होने में थोड़ा समय भी लग सकता है।
ठीक है, तो मिलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye, take care and जय हिंद दोस्तों।